कॉन्स्टेंटली ये कहते रहते थे लस्ता मुरसला, लस्ता मुरसला। क्या मतलब है लस्ता मुरसला? आप भेजे हुए में, आप भेजे हुए नहीं हैं, यानी आप मैसेंजर नहीं हैं। ये कांस्टेंट कहते थे। उसके जवाब में अल्लाह ताला ने Surah Yaseen के अंदर, और ये लस्ता मुरसला के अल्फाज आपको Quran में मिल जाते हैं, आगे मक्की सूरतें आती हैं जिसके अंदर आपको यही एग्जैक्ट टर्मिनोलॉजी मिल जाती है। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुकाम को दोबारा से रिवाइव करने के लिए और कुरैश के क्लेम को रिफ्यूट करने के लिए Surah Yaseen की आयत नंबर तीन को नाजिल फरमाया, इन्नका लमिनल मुरसलीन, यकीनन आप अल्लाह ही के भेजे हुए हैं। आप देखें अल्लाह ताला ने यहाँ पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंसोल किया है और ये नहीं कहा आपसे कि आप जो हैं वो आप अल्लाह के मुरसल हैं, मुरसलीन आया है, यानी आप अमंग द टीम हैं जो हाईली रैंक्ड टीम है। जितने भी रसूल और अंबिया आए वो अल्लाह की नज़र में तमाम इंसानों में इलीट इंसान होते थे, हाईली रैंक्ड इंसान होते थे। तमाम अंबिया, तमाम रसूल। मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक हम तमाम अंबिया और रसूल को अल्लाह का पसंदीदा और चुना हुआ समझते हैं। याद रखिए मुसलमानों का जो कॉन्सेप्ट है, जो हमारा ईमान है, हम अंबिया के दरमियान में तफरीक नहीं करते, तफरीक नहीं करते। तफरीक बैन रसुल मना है, तफरीक बैन अंबिया मना है। हमारे अकीदे में जो हमें हमारे उस्तादों ने, जो हमें हमारे Quran ने, जो हमें हमारी अहादीस ने सिखाया है, हम तफदील बैन रसुल को समझते हैं। तफदील फजल से है, जिसको आप उर्दू में फजल कहते हैं, यानी एक नबी की, एक रसूल की जो अथॉरिटी है, जो उनका फजल है, वो दूसरे से बढ़कर हो सकता है। जैसे अगर आप रैंकिंग सिस्टम देखें, अब तक तमाम अंबिया रसूल आ चुके, तो सबसे ज्यादा हाई रैंक्ड अल्लाह का महबूब रसूल कौन है, हम सब जानते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम का लेवल आता है, उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम का लेवल आता है, और इसी तरह से आपको ये तफ, तफदील बैन रसुल मिलता है। तफरीक, डिफ्रेंसिएशन नहीं करते हम उनके दरमियान में, फर्क नहीं करते। टर्मिनोलॉजी आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर कर देती है। तो अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ तसल्ली दी, वो जिनको उनके अपने कबीले ने छोड़ दिया था, वो जिनके साथी उनके अपने खानदान के लोग नहीं थे, अल्लाह ने उनको इस आयत के जरिए, Quran के जरिए तसल्ली दी कि देखें आप भेजे हुओं में से हैं और आप अकेले नहीं हैं, आपके जैसे और भी अल्लाह ने भेजे जो आ चुके हैं। स्कॉलर्स कहते हैं अल्लाह ताला ने यहाँ पर कुरैश की एक तरह से इंसल्ट की है।
इन्ना का कह के। ये कौन कहता था लस्ता मुरसला? कुरैश कहते थे। सो अल्लाह ताला चाहते तो Quran में आता कि अल्लाह के रसूल से आता, कुल इनसे कह दीजिए इन्नका लामिनल मुरसलीन। ऐसे अक्सर आयात आई हैं कि पहले कुल आया और उसके बाद आया कि अब ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दें। लेकिन मुफस्सिरीन कहते हैं कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर थर्ड पर्सन के तौर पर भी कुरैश को एड्रेस नहीं किया, इसलिए कि अल्लाह ताला को कुरैश का अपने रसूल को इस तरह से उनकी इंसल्ट करना पसंद नहीं आया। अल्लाह ने डायरेक्ट अपने रसूल को मुखातिब करके कहा कि देखिए, आप इनकी बातों की परवाह ना करें, आपको इन लोगों की वैलिडेशन नहीं चाहिए। आप इतना याद रखें कि आपको भेजने वाला अल्लाह ताला है। डायरेक्ट रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब किया गया और ये वो वक्त था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की करेक्टर असैसिनेशन हो रही थी। ये हमेशा से हुआ है। अंबिया की करेक्टर असैसिनेशन हुई, रसूलों की करेक्टर असैसिनेशन हुई, और जो जो अल्लाह के रसूलों के रास्ते पर चला, जब उसकी अपनी जिंदगी के अंदर कोई गलती, कमी, गुनाह नजर नहीं आया प्रोमिनेंटली, तो उसकी करेक्टर असैसिनेशन की गई। आपको साहिर कहा जाता था, आपको मजनू कहा जाता था, आपको कहा जाता था कि आप पोजेस्ड हो गए हैं, कोई जिन आप पर आ गया है। अल्लाह ताला ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए कहा कि आप सिर्फ और सिर्फ अपना फोकस अल्लाह की तरफ रखिए। अल्लाह के रसूल को हिम्मत बंधाई गई कि जो ये कह रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है, you just need to listen to me, इन्नका लमिनल मुरसलीन। जैसे कोई आपके बच्चे को बुली करता है, अक्सर बच्चे बुली होते हैं स्कूल्स में, कभी कभी कोई कजन्स में भी आपस में बुली हो जाता है, जरा बड़ी उम्र के बहुत कजन और छोटी उम्र का बच्चा आपका। सो माँ कैसे समझाती है अपने बच्चे को, नहीं बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, आप तो बहुत बहादुर हैं। कुछ बच्चे कहते हैं कि तुम तो बहुत जल्दी डर जाते हो, तो माँ कैसे समझाती है, नहीं आप तो बहुत स्ट्रांग हैं, आप बहुत बहादुर हैं, आप सब काम कर सकते हैं। ये जो आप तसल्ली देती हैं अपनी औलाद को, ये आप उसको एनकरेज कर रही होती हैं। आपको यही अंदाज यहाँ पर अल्लाह ताला का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मिल रहा है कि आपको इन लोगों की तरफ देखने की, इनकी टर्मिनोलॉजी जो ये आपको दे रहे हैं उसकी परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इनकी तरफ से जो करेक्टर असैसिनेशन को फेस करना पड़ रहा है, आप उसको बिल्कुल इग्नोर कर दीजिए, आपका रब आपके साथ है। और ये याद रखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ऐसे कई मौके आए कि जब इतना फ्रीक्वेंटली आपको अबेंडन किया गया, इतना फ्रीक्वेंटली आपसे कहा गया कि आप पोजेस्ड हो गए, आप पर जिन आ गया है, और उस वक्त उनके हाँ यही चीज़ मशहूर थी कि जिन जो थे वो वादियों में घूमते फिरते थे और अगर किसी पर आ जाते थे तो उनके बकौल वो बहकी बहकी बातें करता था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपनी ज़िंदगी में ये कई दफ़ा मौके महसूस हुए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो मैंने महसूस किया था, जैसे फ़तरतुल वही जो आता है, एक वही का गैप आया था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महसूस हुआ था उस गैप में कि लोग भी मुझे ऐसे ही कह रहे हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि मुझे वाकई कुछ हेलुसिनेशंस हुए थे।
शायद वाकई मुझे कोई ऐसे ख्वाब आए थे, हकीकत कुछ नहीं थी। ये होता है इंसान के साथ। याद रखें, ये जो कुरैश थे, ये कॉन्स्टेंटली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे थे। एंड प्रोपेगेंडा डज वर्क, याद रखिएगा इस बात को। इसलिए कि जिस दौर में आज आप और मैं रहते हैं, वहां मुसलमानों के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ बहुत प्रोपेगेंडा है। आप अगर वेस्टर्न मीडिया को देखें और खासतौर पे फॉक्स न्यूज को अगर आप देखें, I have no doubt to take a name of Fox News, जितना इस्लाम के खिलाफ जहर उगला जाता है फॉक्स न्यूज से, मेरा नहीं ख्याल किसी और चैनल से इतना जहर उगला जाता है। और ये प्रोपेगेंडा होता है, ये एक तो ये जो नॉन मुस्लिम जितना भी आसपास का इंसान है, उसके जहन में ये एक प्री नोशन सेट है कि मुसलमान जाबिर होते हैं, मुसलमान बेवकूफ़ होते हैं, मुसलमान अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारते हैं, इस्लाम बारबैरिक है, इस्लाम जो है वो असल में लोगों की एंजॉयमेंट को जो है वो स्क्वीज कर देता है, इस्लाम लोगों को खुलकर जिंदगी जीने नहीं देता। ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आए हैं? प्रोपेगेंडा से आए हैं। प्रोपेगेंडा आसपास के इंसानों को अल्लाह की दी हुई शरीयत से दूर कर देता है। और आज का फितना ये है कि प्रोपेगेंडा सिर्फ नॉन मुस्लिम्स को इस्लाम से दूर नहीं कर रहा, किसको दूर कर रहा है? मुसलमानों को। इस प्रोपेगेंडे ने इतनी हाइप ले ली है कि हम मुसलमान अपने दीन के बारे में डाउट्स का शिकार हो रहे हैं, हो चुके हैं। आज हम मुसलमान वही सवाल करते हैं जो नॉन मुस्लिम सवाल करते हैं। आज हम मुसलमानों को दीन के बारे में वही डाउट्स हैं जो नॉन मुस्लिम्स के डाउट्स हैं। आज हम मुसलमान अल्लाह की हस्ती को बिल्कुल ऐसे ही डिनाई करने की तरफ जा रहे हैं जैसे कि ये नॉन मुस्लिम्स करते हैं। आज हम मुसलमान कहते हुए भी इंसान को शर्म आती है। आज हम मुसलमान एथियस्ट हैं, आज हम मुसलमान होमोसेक्सुअल हैं। आप लोगों के भी जान पहचान में ऐसे लोग होंगे जो डिक्लेयर्ड होमोसेक्सुअल हैं, लेकिन रिलीजन के खाने में इस्लाम लिखा हुआ है। हमारे स्कूल कॉलेजेस के अंदर ऐसे बच्चे बच्चियां मौजूद हैं जो होमोसेक्सुअलिटी को ना सिर्फ ना सिर्फ एडवोकेट करते हैं बल्कि वो इसका हिस्सा भी हैं। ये हम प्रोपेगेंडा का शिकार हुए हुए मुसलमान हैं और हम अपने प्रोपेगेंडा से बाहर नहीं निकल सकते जब तक कि हम इस Quran के सामने आकर नहीं बैठेंगे, जब तक कि हम इस Quran का इल्म हासिल नहीं करेंगे। इस प्रोपेगेंडा से निकलने का वही तरीका है जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कन्विक्शन दिया गया कि आप इन सारी बातों को एक तरफ कर दीजिए, बिल्कुल इन पर तवज्जो मत कीजिए, आप अल्लाह के भेजे हुओं में से हैं। ये मुसलमानों का आज अपोलोजेटिक हो जाना किस चीज की अलामत है? हम प्रोपेगेंडा का शिकार हो चुके हैं। This is a simple equation. ये जो आज आप और मैं शर्माए शर्माए फिरते हैं, अपने इस्लाम को छुपाते छुपाते फिरते हैं, ये जो आप और मैं जो है एम्बेरस मुस्लिम हैं, ये हम प्रोपेगेंडा का शिकार हो चुके हैं। मस्जिद में किसी तरह नजर आते हैं और मैरिज हॉल में किसी तरह नजर आते हैं। हम प्रोपेगेंडा का शिकार हो चुके हैं।
आपका और मेरा मुस्लिम आइडेंटिटी के साथ घूमना फिरना आपको और मुझे वो कन्विक्शन नहीं देता है। मैंने पहले भी शायद ये बात यहाँ की या नहीं की। इस मुस, इस मुसलमान उम्मत को आगे लेकर चलने वाली मुसलमान औरत है। मर्दों की अपनी जिम्मेदारियां हैं, हम सब औरतें हैं। अल्लाह ताला ने जो दीन की जिम्मेदारी और जो उम्मत को फोर फ्रंट पर फोर फ्रंट पर लेकर चलने की जिम्मेदारी औरत को दी है, वो मर्द को नहीं दी है। मर्द अपना इस्लाम छुपा सकते हैं, औरत अपना इस्लाम छुपा सकती है बाहर की दुनिया में। एक बालिग औरत अपना इस्लाम नहीं छुपा सकती, इसलिए उसको हिजाब पहनना है, उसको अपनी जीनत बाहर नहीं दिखानी। आपको अपनी औरतों में जो जीनत दिखानी है दिखाइए, मना थोड़ी है। अल्लाह ताला आपका गला दबा नहीं देता कि आप एंजॉयमेंट कर नहीं सकते हैं। लेकिन हम प्रोपेगेंडा का शिकार हो चुके हैं। जब भी हम जो हैं इस वक्त कंफ्यूज कंफ्यूजन का ऐसा शिकार हैं कि हम ना मुकम्मल मुसलमान बनते हैं, ना इस्लाम को छोड़ना चाहते हैं। सो अल्लाह ताला ने जो तसल्ली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी है, यही तसल्ली यहाँ पर आपके और मेरे लिए भी है। आपको और मुझे दुनिया की वैलिडेशन नहीं चाहिए कि दुनिया अप्रूव करेगी कि Islam is the right religion तो मैं इस्लाम पर अमल करूंगी, वरना मैं इस्लाम पर डरते डरते शर्माते शर्माते अमल करूंगी। हमारा वो हाल है जिनके हाथ में हीरे हैं वो शर्माते हैं और जिनके हाथ में कांच के टुकड़े हैं वो इतराते फिरते हैं। आपके पास हक है, किससे डरते हैं? आपके पास इस्लाम की ताकत है, आपके पास अल्लाह की मदद है, मत डरिए लोगों से। इसी तरह से स्कॉलर्स कहते हैं कि यहाँ पर यह भी नहीं कहा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्नका रसूलुल्लाह, यकीनन आप अल्लाह के रसूल हैं, ये नहीं कहा गया। ये जो Quran अल्फाज का सिलेक्शन करता है विद इन आयात, विद इन सूरा, विद इन मक्की और मदनी सूरतें, इसका एक खास मकसद होता है। अल्लाह ताला ने यहाँ ये नहीं कहा इन्ना का रसूलुल्लाह, यकीनन आप अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह ने यहाँ कहा इन्ना का लामिनल मुरसलीन, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस वक्त मॉरल सपोर्ट की जरूरत थी। अल्लाह ने अपने से एसोसिएट करके तो हिम्मत दिला दी कि आप एक डिवाइन हस्ती की तरफ से अपॉइंट किए गए हैं। साथ साथ अल्लाह ताला ने अल मुरसलीन कह के ये बता दिया आप अकेले नहीं हैं जिनके साथ ये मुश्किल वक्त आ रहा है, आपके जैसे और भी थे मुरसलीन भेजे हुए जिनके ऊपर बड़े सख्त वक्त आए, जिन्होंने बड़े करेक्टर असैसिनेशन को बर्दाश्त किया, जिन्होंने अपने खानदानों से ऑड वन आउट बनने के बाद निकलना पसंद किया लेकिन हक को नहीं छोड़ा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पर यह तसल्ली भी दी गई कि दुनिया में आपके जैसे लोग भी रहे, आपके जैसे आजमाइशें और लोगों पर भी आ चुकी हैं। सो एक तरफ सपोर्ट सिस्टम की तरफ मुफस्सिरीन ने कहा यहाँ इशारा मिलता है। हम जैसे मुसलमानों को भी जहाँ अल्लाह की हस्ती का दामन चाहिए, जहाँ अल्लाह पर मुकम्मल तवक्कुल चाहिए, वहाँ हमें लाइक माइंडेड लोग भी चाहिए होते हैं। लेकिन कभी आपको लाइक माइंडेड लोग नहीं मिलते। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि हम, आप और मैं दीन को छोड़ दें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई और सपोर्ट में नबी या रसूल मिल सकता था आपके बाद? मिल सकता था? क्यों नहीं मिल सकता था?
इसलिए कि आप आखिरी रसूल थे। मूसा अलैहिस्सलाम को तो मिल गया था ना सपोर्ट अपने खानदान में कौन मिला था? हारून अलैहिस्सलाम मिल गए थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी अपने खानदान में एक सपोर्ट मिली थी। कौन मिला था? लूत अलैहिस्सलाम मिले थे। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये लग्जरी नहीं थी कि अब आपको सपोर्ट में आपके बाद कोई नबी या रसूल मिल जाता। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पिछले अंबिया की कहानियों को सुनाया गया। इसलिए आपको कल बताया था कि मक्की Quran के अंदर आपको पिछले तमाम रसूलों के किस्से मिलते हैं। इसलिए कि मक्का में मुसलमानों को और रसूल अल्लाह को इस सपोर्ट की ज़रूरत थी कि आपको एक मॉरल सपोर्ट भी मिल जाए कि इन आजमाइशों से और लोग भी गुजर चुके हैं। और बिल्कुल जैसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई उस वक्त रसूल या नबी नहीं मिला सपोर्ट में। अगर आज आपको और मुझे अपने ख़ानदान में, अपनी वर्क प्लेस पर, अपने घरों की छतों के नीचे, अपने स्कूल्स के अंदर, अपनी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कोई लाइक माइंडेड इंसान नहीं मिलता तो कोई बात नहीं। आपने और मैंने भी हिम्मत के साथ जमे रहना है। अगर आप हक पर हैं तो जमी रहिए। अल्लाह इंशाअल्लाह आपके लिए साथी ज़रूर प्रोवाइड कर देगा। तो अल्लाह ताला ने यहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सपोर्ट दी और आपको काम बता दिए। एक, अल्लाह ने आपको इस काम के ऊपर अपॉइंट किया है, मुरसल कह के। अल्लाह ने आपको भेजा है। जो दावत आप दे रहे हैं, आप इसकी परवाह मत करें कि लोग क्या कहते हैं, आप दावत देते रहिए। दूसरा, आपको टीम वर्क की तरफ से पिछले अंबिया, पिछले रसूलों की तरफ से सपोर्ट दे दी गई। और तीसरा, स्कॉलर्स कहते हैं कि जो कहानियां आगे आईं किस्सों की शक्ल में, आपको Surah Yaseen में भी आयत तेरह में एक किस्सा मिलता है जो इंशाअल्लाह हम करेंगे, ये आपको मुकम्मल सपोर्ट देने के लिए है ताकि आप इस सपोर्ट को आगे अपनी उम्मत में फिल्टर डाउन करें। ये जो मुरसल का लफ्ज़ है, जब हम इसको इतना डिटेल में कर रहे हैं तो आपने दो अल्फाज देख लिए मैसेंजर के लिए, रसूल के लिए। एक होता है रसूल और एक होता है मुरसल। हम ट्रांसलेशन में दोनों का एक ही ट्रांसलेशन पढ़ते हैं, रसूल is the messenger, मुरसल is the messenger. लेकिन अरबी जुबान में आपको बताया था कि दोनों की अलग अलग कॉनोटेशन है। इसकी मिसाल समझाने के लिए मैं आपको बताती हूँ। आप एक मैसेज कन्वे कर रही हैं तो क्या आप मैसेंजर हुई? आप मैसेंजर हो गई। आप मैसेज कन्वे कर रही हैं तो आप मैसेंजर हो गई। But there is a possibility कि आप अपना ही मैसेज कन्वे कर रही हो। पॉसिबिलिटी है या नहीं है? मैसेंजर दोनों तरह से हो सकता है। या मैंने आपको पैगाम दिया और आपने आगे जाकर किसी को कन्वे कर दिया तो आप मैसेंजर हैं, या आप अपना ही पैगाम आगे कन्वे कर रही हैं तो भी आप मैसेंजर हैं। लेकिन जब आप मुरसल कहती हैं अरबी जुबान में तो इसका मतलब होता है भेजा हुआ, वो जो किसी का पैगाम आगे किसी को डिलीवर करे।
अब आप मुरसल हैं तो आप अपना मैसेज नहीं कन्वे कर रहे। You are not just a messenger, you are not just a रसूल। अब आप किसी की तरफ से अपॉइंटेड हैं, इसको अरबी में इस्मुल मफूल कहते हैं। आप किसी की तरफ से अपॉइंटेड हैं और आप किसी तक उसके, जिसने आपको अपॉइंट किया है, उसके पैगाम को पहुंचा रही हैं।